में कुछ ठंडा पीने का मन करे तो इस तरह से आइस क्यूब्स बना करके और पानी में या फिर दही में, जो दही छाछ बनाते हैं उसमें डाल करके आप इसको घोल करके पी सकते हैं। बहुत टेस्टी बन करके तैयार होगा, पीते ही एकदम से पूरा ठंडक महसूस होगा। आप ज़रूर इस तरह से बना करके तैयार करिएगा। और इसी क्यूब से मैंने दो तरह की ड्रिंक बना करके तैयार की है, तो इसको मैंने कैसे बनाई हुई है मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और वीडियो अगर पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो बहुत छोटा सा है तो आप इसको फुल वॉच ज़रूर करें। तो चलिए एकदम से आसान तरीके से ये दो तरह की ड्रिंक की रेसिपी शुरू करते हैं। तो इस तरह से एकदम से ठंडा ठंडा ड्रिंक बनाने के लिए सबसे पहले क्या करना है कि हमें आइस क्यूब्स बनाना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर मिक्सी जार में मुट्ठी भर क्या करी है कि फ्रेश पुदीना का पत्ता मैंने ले लिया है। इसको पानी से धो करके अच्छे से साफ़ कर लेंगे, मिक्सी जार में डाल देंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे, थोड़ा सा यहाँ पर धनिया पत्ता डाल देंगे। इसको भी अच्छे से पानी से धो करके पहले साफ़ कर लेंगे, फिर इस तरह से मिक्सी जार में हमें डाल देना है। दस से बारह इसमें क्या करना है कि काली मिर्च डाल देंगे, साबुत काली मिर्च मैंने यहाँ पर यूज़ करी है। और एक बड़े चम्मच क्या करेंगे भुने जीरे का पाउडर हमें डाल देना है। स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे, तो मैं यहाँ पर ब्लैक सॉल्ट का यूज़ कर रही हूँ। थोड़ा सा इसमें हींग डाल देंगे, हींग हींग से ना बहुत बढ़िया सा टेस्ट आता है। और पाँच से छः यहाँ पर करी पत्ता यानी कि करी लीव्स डाल देंगे। और इसमें क्या करना है कि हमें थोड़ा थोड़ा क्या करेंगे कि पानी डालेंगे और इसको अच्छे से हमें पीस लेना है। तो एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, ज़रूरत के हिसाब से इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल करके और इस तरह से इसको हमें पीस लेना है। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर इसको पीस ली है। इसको किसी भी इस तरह से बर्तन में निकाल लेंगे। देखिए इसको इस तरह से हमें पीस करके तैयार कर लेना है। अब क्या करना है हमें कि यहाँ पर इसको आइस क्यूब्स बनाना है। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि जो फ्रिज में रहता है ट्रे, आइस वाला ट्रे, उसमें डाल सकते हैं, या फिर इस तरह से अगर आपके पास सिलिकॉन मोल्ड हो, जैसे यहाँ पर चॉकलेट का ये है, मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, इसी में क्या करेंगे कि इस तरह से हमें भर देना है पूरा। तो इस तरह से अगर आप स्पून से डालेंगे तो बहुत ही आसान तरीके से इस तरह से डाल पाएंगे, इसलिए मैं यहाँ पर स्पून से ही डाल ले रही हूँ। तो जितना है उतना में मैं यहाँ पर ये जो ट्रे है आइस ट्रे, मैं इसी में क्या कर रही हूँ कि इस तरह से पूरा भर दे रही हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर दो में रखी हुई है, इतना में पूरा मतलब भर गया था और जो जूस है वो भी पूरा मतलब ख़त्म हो गया था। तो यहाँ पर टोटल मैंने यहाँ पर दो बनाई हुई है। इसको फ्रिज में रख देंगे अच्छे से सेट होने के लिए। तो देख सकते हैं मैंने इसको फ्रिज में रख दी थी और काफ़ी अच्छे से ये सेट हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया से ये आइस बन करके तैयार हुआ है। आप इसको इस तरह से पूरा गर्मी जो है ना इस तरह से फ्रिज में रख करके और जब मन करे इस तरह से पी सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। लेकिन हाँ, इसको फ्रिज में ही रखेंगे, मतलब अच्छे से ये सेट रहेगा। तो इस तरह से देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सा ये क्यूब्स जो है बन करके तैयार हुआ है। देखिए तो अब इसको बनाना कैसे है चलिए मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं दही छाछ बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने यहाँ पर मिक्सी जार में फ्रेश दही ले ली है। दही यहाँ पर ज़्यादा खट्टा वाला हमें नहीं यूज़ करना है, फ्रेश ही यूज़ करेंगे। तो इस तरह से दही अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसको मैंने मिक्सी जार में डाल ली है और इसमें क्या करेंगे कि जो यहाँ पर मैंने आइस क्यूब्स बना करके तैयार करी है, तो यहाँ पर तीन से चार क्यूब्स इसमें हमें डाल देना है। और यहाँ पर मैं एक गिलास के लिए बना रही हूँ, इसलिए क्या कर रही हूँ कि तीन से चार ही यूज़ कर रही हूँ, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। इसके बाद जो है क्या करेंगे, यहाँ पर एक चौथाई चम्मच मैंने छाछ मसाला पाउडर ली है, मैंने इसको बनाई हुई है, होममेड है, तो आप ज़रूर ट्राई करिएगा और इसकी रेसिपी आप मेरे चैनल पे मिल जाएगा, तब ज़रूर चेक करिएगा। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा क्या करी है, ब्लैक सॉल्ट डाल दी है। और इसको क्या करना है कि हमें इस तरह से पीस लेना है, इसमें पानी का यूज़ नहीं करना है। जैसे ही पीसेंगे जो दही है एकदम से पतला हो जाता है। इस तरह से पीसने से देखिए कितना बढ़िया से ये पीस चुका है। अब इसको ग्लास में क्या करेंगे, इस तरह से आइस डालेंगे, क्योंकि इसको हमें ठंडा ठंडा बनाना है, तो थोड़ा सा मैं इसमें आइस डाल दे रही हूँ। इसके बाद जो है ये हमारा दही वाला जो हमने यहाँ पर तैयार की है इसमें डालेंगे। थोड़ा सा इसमें हमें पानी डालना है, क्योंकि यहाँ पर हमने पानी का यूज़ नहीं की है। तो इस तरह से पानी डाल करके और अच्छे से इसको हमें मिक्स कर लेना है। इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने पुदीने का पत्ता इसके ऊपर इस तरह से अच्छे से इसको लगा दी है, जिससे कि देखने में एकदम से बढ़िया सा लुक आ जाए। हमारा एकदम से टेस्टी सा ठंडा ठंडा जो है दही वाला जो है ड्रिंक बन करके तैयार हुआ है। अब दूसरा बनाने के लिए क्या करना है कि यहाँ पर इस तरह से ग्लास लेंगे और इसमें भी हमें क्या करना है कि आइस डालना है। आइस से एकदम से ठंडा ठंडा कूल कूल लगेगा ना, तो आइस डाल करके बहुत बढ़िया सा ठंडा वाला हमें ड्रिंक बनाना है। और आधे नींबू का रस जो है इसमें हमें डाल देना है। अब इसके बाद जो है तीन से चार जो ये हमने क्यूब्स बनाई हुई है इसमें हमें डाल देना है इस तरह से। और इसके बाद जो इसमें डालेंगे नॉर्मल पानी मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पर आइस डाली हुई है तो इसलिए मैं यहाँ पर नॉर्मल पानी डाल रही हूँ। तो इस तरह से, और इसके ऊपर क्या करना है कि हमें थोड़ा सा मतलब पुदीना पत्ता इस तरह से इसको रख देना है। तो देखिए ये हमारा दो तरह का बहुत ही टेस्टी एकदम से आसान सा हेल्दी सा गर्मी का स्पेशल ड्रिंक जो है बन करके तैयार हुआ है, जिसे बनाना बहुत आसान है। एक ही क्यूब से मैंने यहाँ पर दो तरह से ठंडा ठंडा ड्रिंक बना करके तैयार की है। तो आप इससे ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अगर पसंद आई होगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही साथ मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.